मेरा Bank Account होल्ड हो गया और मुझे नोटिस भी आया है under section thirty five three of Bharatiya Nyaya Suraksha Sanhita. Police station जाऊंगा तो कहीं मुझे अरेस्ट तो नहीं कर लेंगे। मेरा अकाउंट सेकंड लेयर में फ्रीज़ हुआ है, मैं इनोसेंट हूँ। इस तरीके से बहुत से लोगों को नोटिस रिसीव हो रहे हैं या नोटिस रिसीव नहीं भी हुआ है और आपको पता चलता है बैंक के द्वारा कि आपका अकाउंट Cyber Police ने फ्रीज़ कर दिया। आप परेशान हो जाते हैं, घबरा जाते हैं कि अब आप पुलिस के चक्कर में फंस गए हैं, आपके ऊपर FIR हो गया है। अब आप ऐसी सिचुएशन में क्या करें? आपको पुलिस स्टेशन जाना होगा, उनसे मिलना होगा, उनको पैसे देने होंगे। आप यहाँ वहाँ ऑनलाइन सर्च करते हैं, लोग आपको प्रॉमिस करते हैं कि हम आपका अकाउंट unfreeze करवा देंगे, हम आपके बिहाफ में एक Legal Notice उनको भेज देते हैं जिसके बेसिस पे आपका अकाउंट खुल जाएगा, अरेस्ट नहीं होगा। तो आप इन लोगों से सावधान रहें, आपके अकाउंट को unfreeze कराने के नाम पे आपसे पैसे ले लिए जाएंगे, account unfreeze नहीं होगा। पहले तो आपको समझना है कि वाकई में आपने कोई क्राइम किया है या नहीं किया है, क्या डायरेक्टली आपका FIR में नाम है या नहीं है, क्योंकि सेकंड थर्ड फोर्थ लेयर में अगर पैसे आए हैं या फर्स्ट लेयर में भी आए हैं तो आपका क्या एक्चुअली उस क्राइम में कोई इन्वॉल्वमेंट, कोई पार्टिसिपेशन, कंट्रीब्यूशन है या नहीं है। अगर नहीं है, जाने अनजाने में आपने पैसा रिसीव किया, खुद आपके साथ एक फ्रॉड हो गया, खुद आप एक विक्टिम हो और आपको पता नहीं था कि जो पैसा आपके अकाउंट में आ रहा है वो फ्रॉड का है और किसी तरीके से डिस्प्यूटेड अमाउंट है, वो आप पैसा आपने अनोइंगली अनफॉर्चुनेटली रिसीव कर लिया अपने अकाउंट में, तो कहीं भी घबराने की, डरने की, किसी को पैसे देने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। दूसरा सवाल, पुलिस स्टेशन नहीं गए तो क्या होगा? क्या पुलिस स्टेशन जाना चाहिए? ये सवाल भी होता है। क्या हमें किसी से Legal Notice भिजवाना चाहिए? क्या हमें एडवोकेट हायर करना चाहिए? अगर आप इन सब सवालों का जवाब चाहते हैं तो पुलिस स्टेशन जाने का कोई फ़ायदा नहीं होता। Most of the cases Legal Notice भिजवाने का बहुत से एडवोकेट है जो आपसे चार पाँच छः हज़ार रुपये ले लेंगे। कृपया आप उनसे बचें, क्योंकि सबसे पहले तो आपको अपना सिचुएशन समझना है। चाहे आपने पी टू पी किया हो, गेमिंग ऐप हो, कलर प्रेडिक्शन हो, betting app हो, telegram prepaid task हो, इन्वेस्टमेंट वाला पैसा हो, या फिर आपने अपना bank account किसी को रेंट पे दिया था, उसने आपके अकाउंट का मिसयूज़ किया है, इलीगल पैसे उसमें मंगा लिए हैं जिसकी वजह से अब आपको नोटिस आया है या bank account freeze है, तो उस सिचुएशन में क्या करें? आमतौर पे बैंगलोर, तेलंगाना, हैदराबाद, गुजरात, एमपी, पटना, दिल्ली, यूपी, हरियाणा, राजस्थान, वेस्ट बंगाल, इन सारा राज्यों के पुलिस के द्वारा ये आपको नोटिस आएंगे कि आपका account freeze है, आप जो भी हैं पुलिस स्टेशन आए। आमतौर पे अगर आप पुलिस को कॉल भी करेंगे तो वो कहेंगे ठीक है, आपका जो भी स्टेटमेंट है, डिक्लेरेशन है, आपको जो भी कहना है, आप इनोसेंट हैं, आप अपने डॉक्यूमेंट्स के साथ हमारे पुलिस स्टेशन पे आए। पुलिस स्टेशन जाने का मतलब है पुलिस वालों को पैसा देना और फिर आने जाने का खर्च, वहाँ रहने का खर्च, कई बार लैंग्वेज इशू, बहुत सारी प्रॉब्लम। तो डेफिनेटली आपको क्या करना है, नहीं करना है, क्या आपके लिए बेस्ट रहेगा। अगर आपको भी कोई नोटिस पुलिस के द्वारा मिला है, उस नोटिस की कॉपी को आप हमें WhatsApp करें।
हमें अपना मैटर बताएं, आपकी बातों को सुना जाएगा, समझा जाएगा, उसके हिसाब से आपको क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, क्या प्रोसेस रहता है अकाउंट unfreeze का, क्या एसओपी बना है, आपको उन एसओपी के थ्रू क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए, या अगर आपने फ्रॉड में अपना पैसा गंवा दिया है तो उन पैसे को लेने का क्या क्या प्रोसीजर है, दोनों चीज़ें आपको बताई जाएंगी। अपने बचाव में क्या करना है, आप कहाँ पे अप्रोच करना है, by mail, by post, by WhatsApp, by telephone, वो सारी चीज़ें बताई जाएंगी जिनको आप फॉलो करेंगे। आपका समय, पैसा और मानसिक परेशानी भी बचेगी, आप इस प्रॉब्लम से बाहर भी निकलेंगे। तो अगर आपका भी कोई मैटर है, आप हमें WhatsApp कर सकते हैं, अपने आप को बचा सकते हैं, अपना एक कीमती समय बचा सकते हैं, अपना पैसा बचा सकते हैं।